नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को पांच ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend and buyback announce किया है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं पांच स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीजें अनाउंस करी हैं, किस किस वैल्यूज से अनाउंस करी हैं, साथ ही साथ मैं इनके करंट स्टॉक प्राइसेस बताऊंगा एंड साथ ही साथ मैं बताऊंगा इनकी अनाउंसमेंट्स की एक्स डेट्स क्या होने वाली हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं पांच स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से पांच स्टॉक्स जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend and buyback announce किया है। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है साइंट लिमिटेड एंड कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली सेवन हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया टेन रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड के बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से पहले पहले परचेस करना होगा। दोस्तों अगले स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम है फिनो एसेट्स एंड इस टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हो because इसके अंदर हम आपको फ्री बाइंग कॉल्स देते हैं जिसके थ्रू आप इजीली यहाँ पे शेयर मार्केट के अंदर काफी इजी प्रॉफिट बना सकते हो, वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए बात करते हैं हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Anand Rathi wealth and company का current stock price currently six hundred and eighty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया फाइव रुपीज पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी अक्टूबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर से पहले पहले परचेस करना होगा। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है वीआईपी इंडस्ट्रीज एंड कंपनी का current stock price currently six hundred and eighty nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड प्लस क्वार्टरली टू के रिजल्ट्स का अनाउंसमेंट किया है एंड इसकी जो वैल्यूज हैं डिक्लेयर करी जाएंगी ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को। मतलब यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को हमें पता लग जाएगा कंपनी यहाँ पे किस वैल्यू से डिविडेंड देने जा रही है एंड कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स यहाँ पे कैसे हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है इन्फोसिस लिमिटेड एंड कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली one thousand four hundred and twenty two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend plus buyback announce किया, dividend अनाउंस किया sixteen point five rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड यहाँ पे जो buyback है वो one thousand eight hundred and fifty rupees पर स्टॉक के हिसाब से अनाउंस किया है। मतलब यहाँ पे buyback के अंदर में आप अपना एक स्टॉक यहाँ पे एटीन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज के अगेंस्ट में सेल कर सकते हो इसी buyback के अंदर में। एंड इस डिविडेंड की देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर की होने वाली है एंड जो buyback की डेट्स हैं वो अभी तक आई नहीं है, तो कंपनी यहाँ पे जैसी buyback की डेट्स अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। एंड अब अगर आपको इस कंपनी का डिविडेंड का बेनिफिट चाहिए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर से पहले पहले परचेस करना होगा। चलिए बात करते हैं हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Rec Ltd एंड कंपनी का current stock price currently ninety two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। आप लोगों को याद ही होगा इस कंपनी ने यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ जुलाई को फोर पॉइंट एट रुपीज पर स्टॉक के हिसाब से डिविडेंड डिक्लेयर किया था। मतलब ट्वेल्थ ऑफ जुलाई यहाँ पे एक्स डेट थी एंड आज के दिन में कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड क्रेडिट कर दिया है सारे ही बैंक अकाउंट्स के अंदर जो कि शेयर होल्डर्स थे। तो आप अपनी बैंक स्टेटमेंट को चेक कर लीजिए, आपके यहाँ पास डिविडेंड क्रेडिट हो चुका होगा। बट फिर भी अगर आपके पास डिविडेंड यहाँ पे क्रेडिट नहीं हुआ है तो आप कंपनी से या फिर ब्रोकर से डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, यही पांच स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend and buyback announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.